नमस्कार साथियों मैं मोहन सिंग्राटोर आप सभी का हमारे ऑनलाइन अर्जुन क्लासेज के यूट्यूब चैनल पर सवागत करता हो हम बढ़ रहेते टेस्ट सीरीज टेस्ट सीरीज जो हमारी एक हो हो चुकी है यह दूसरा टेस्ट है दूसरे टेस्ट का भागलास्ट वाड़ा जो है राजस्तान जीक्के उस राजस्तान जीक्के से समंदित जो हमारे सवाल ते उन सवालों के जवाब देड़े की कोशिस करूंगा आप सभी की बीच में 106 नमबर यानि कि जीक्के का पहला बनी ठणी राजस्तान की किस शेली की पैंटिंग है बूंदी शेली मेवाड अलवर शेली किसनगड इसका आंसर रहेगा किसनगड शेली किसनगड शेली जो है ये निहाल चंद्वारा रच्चित है किसनगड के राजा आपके सावन सिंग या नागरिदाश के समय की है किसनग ने कीती राठोड बंस का ये तीसरा राज्य है राधिस्तार में पहला मारवाड यानि की जोदपूर दूसरा हमारा भी कानेर और तीसरा रहेगा किसनगर्ड नेक्स शवाल है फूल डूल मेडा कहा लगता है ओप्शन में जाड़ोर नागोर 12 तील वाडा अंसर रहेगा 12 अगला सवाल राठोडों की कुण देवी है नागनेची माता नारायणी माता बढ़ली माता आई माता इसका अंसर रहेगा नागनेची माता या जिसी चक्रे शु आगाना गाओं में इस्तित है बताया जारा आठारा भुज्जावारी देवी की मूर्ती ये मूर्ती आपके करनाटका से दूर जी राठोड ले आए राठोड बंस के सस्तापना राओ शीहा जी जो जैचन गेरवाल के वनसस बताए जाते हैं इसी कड़ी में नेक्स अवाल है खजूर अनुसंदान केंद्र कहा है ओप्शन एक काजरी जोधपूर ली आफरी जोधपूर सी विकानेर ली उदेपूर आंसर हो जाएगा विकानेर नगर की स्तापना राओ विका ने कीती 1488 के आसपास आखातीज के दिन राओ विका जोधपूर के मारवाड के राठोड और शक्की आरादे दिवी भी के सकते है विका निरवालों की कुर दिवी भी कहीं कहीं माना जाता है। नागने चिमाता का मंदीर भी है जिसका निर्मान करन सिंग राठोर ौर गंगा शिंग ने करवाया। अगला सवाल डावरिया प्रता किस समंदित है आप्शन में विवा से दास प्रता से मृत्यू भूज से जनमोचो से आंसर हो जाएगा दास प्रता डावरिया प्रता का मतलब प्राचिन समय में राजा महराजा अपनी पुत्री को सात में दहिज में देते तेश का जाता डावरिया प्रता अगला सवाल रेडिया बांध राज्य में कहां इस्तित है अप्शन में धोलपूर, भिलवाडा, दोस्षा, भिकाने आंसर रहेगा दोशा, मैक्स अवाल रहेगा किस चित्रकार को मूर धवज कहते है, सिक्ता राम लालस, निम्बा राम ये बिम्बा राम, पिकाशो, निहाल चंद, आंसर रहेगा निहाल चंद, निहाल देंस वही याना निहाल चंद वही जो आपके किसनगड के राजा, सामन स या नागरीदास के दरबार में निवास करते इन्होंने बताया जारा अच्छे अच्छे फोटो है बनाई जैसे एरिक डिक्सन ने किसनगड की सेली को कहा था भारत की मोना निशा फिर सवाल है राज्य की वह जनजाती जो मेले में अपना जीवन साथी चुनती है दील मीना श शहरिया जनजाती मुक्खे रूप से मद्यप्रदेश के आसपास रहती है राजस्तान में 12 जिल्ले में नाक्स सवाल ख्वाजा फक्रुदीन की दरगा राजस्तान में कहां है आप्शन में बयाना सर्वार अजमेर नागौर जैपूर आंसर रहेगा सर्वार अजमेर ख्व ख्वाजा मुहिन दिन शिष्टी जो है उनकी भी अजमेर में है ख्वाजा मुहिन दिन शिष्टी वो जो आपके आपके गोरी के साथ में आयते पॉर्तिरा चोवान तर्तिय के समय अजमेर में नाक्स सवाल राज्य में सर्वादिक गने का उत्पादन कहां होता है जाड़ फिर सवाल राज्य में शूर, विकास, फार्म कहां इस्तित है? जैपोर, चूरू, उदेपूर, अलवर. आंसर रहेगा डी, अलवर. अलवर में ध्यान देना, शूरू का एक मात्र प्रसिक्षन के अंदर भी खोला गया है. नेक्स सवाल, सेर, शिकार, गृद्वारा, वा मंचकूर, इस्तित है? दोलपूर, बरतपूर, गंगानगर, बिकानेर. आंसर रहेगा दोलपूर. दोलपूर की स्तापना, एक हिंदू जाट, महाराजा, कील सिंग द्वार की गई थी 1806 में. और बरतपूर हमारे 19 रियास्तों में दो जाट रियास्ते, जिसमें बरतपूर और धोलपूर. नेक्स सवाल, सोनाडी वो मालपूरी किस पशू की नसल है? बक्री, भेड, घोडा, गा, आंसर हो जाएगा भेड की नसल है. मालपूरी भेड जो है, जेपूर, टॉंक, स्वाई मादपूर, बूंदी के आसपा किस दुर्ग को कहेंगे? सोनारगड, जसल मेर, रनतंबोर दुरग, स्वाई मादपूर, भटनेर, हनुमानगड, मेरानगड, जोदपूर. आंसर हो जाएगा भटनेर दुरग. भटनेर की स्तापनाब 225 इसी में भूपत भाटी ने की, इसी भटनेर दुरग को आपकी वीक तेमूर ने भी आकर्मन किया और बताया जारा, बटनेर आकर्मन की समय, एक मात रहसा राजिस्तान का गड़, जहांपर मुस्ली महिलों ने भी जोर किया. नक्स सवाल परशा बावडी कहां इस्तित है? आप्शन में जाड़ोर, जैसलमेर, धोलपूर, जोदपूर. आंसर ह ही रहेगा, कोटा जो है राजस्तान के उत्र भारत में चंबल नदी के किनारे बसा हुआ है, और अठारी सताब्दी के मध्यो जगमंदिर पैलेस, जो है किसोर सागर, जील के बीच में, ये कोटा में इस्तित है. नक्स सवाल हिंदू सुर्तान, उपादी से सम्मन दित है, क प्रताब की कोई उपादी नहीं है, राव मालदेओं की उपादी पुचे हस्मतवाला राजा, जो फार्शी इतियासकर ने कहा, माराजा सूरिजमल, इन की उपादी देखे तो जाटों का अपलातू, जाटों का प्लूटो, या जाटों का अनमिंदिया मोत्ती, गेरिबाल साहिति के चतर में राणे राज गुरू, चाप गुरू, हाल गुरू, दुनिया पर की उपादीया राणा कुमबा की हो जाएगी, हिंदू सुर्तान कुमबा और हिंदू पत्त राणा सांगा हो जाएगी, नेक सवाल, तस्त्री नूमा बेशिन में बसा सहर कोन सा, अनसर, उदेपूर वही उदेपूर जिसकी स्तापना मिवाण की महारणा उदेशिंग सेकेंड ने 1569 के आसपास की थी। इसी कड़ी में अगला सवाल वह वादी यंत्र जिसका आकार वीना के समान होता है। सहनाई रावनता जंतर अलगोजा आंसर हो जैगा जंतर। अगला सवाल वह संपरदाए जिसके अनुयययों को 36 नेमों का पालन करना परता है। पहला option दूसरा जसनाती अंसर जसनाती संप्रदाय हो जाएगा तीसरा विशनोई चोटा दाई संप्रदाय जसनाती संप्रदाय ध्यांदेना एक जाट जाती का सिद्ध संप्रदाय है यह मुक्यत राजस्तान के जोदपूर और विकालेर के मनलों में मुझूद है इसके संस् करने भीलों को वन फुत्र कहा है करनल जैम स्टॉड फर्ग्यूशन विश्व हबर कि पलेंग आनसर हो जाएगा करनल जैम स्टॉड जो आपके राजस्तान हिस्ट्री के पिता भी कहे जाते हैं करनल जैम स्टॉड मेवार के पॉलिटिकल एजेंड भी बन कर आए करनल जैम केना किताब भी लिखी अटार्श ऑनतीस में हैं एनल्स अन्टिकूटीज ऑफ राजस्तान इसी का दूसरा नाम सैंटर्ल, वेस्टर्न, राजबुतारा, इस्टेट ऑफ इंडिया एक किताब और लिखी 832 में पस्सिं भारत की यात्रा जो 1849 में परकसित हुई है बाग्स में कौन सा सहर चुकंदर की खेती करता है अलवर जाल और गंघानगर जञाला वाजवाड आंसर हो जाएगा गंघानगर अगला सवाज राजस्थार में सिर्प मोर कप का संबन्ध किसखेल से है होकी बैडमिंटन, पोलो, क्रेकेट आंसर हो जाएगा पोलो से संबन् अगला सवाल मेवाड का वर्तमान सासन नामक पुस्तक किस ने लिखी सागरमल गोपा मानिके लाल वर्मा स्यामल दास बांकी दास आंसर हो जाएगा मानिके लाल वर्मा शागरमल गोपा की तो है नहीं उनके तो जैसलमेर का गुंडाराज वगरा आजादी की दिवाने वो कित इस किल्ले बढ़े, तो आंसर हो जाएगा मान जिहांने करकापी किये, चिनल चमबल की क्या, की विजोरिया किसाना आन्दोलन को समप भी करवाया था, आगला सवाल रहेगा, राजै की तो ब 1, करकरयखा को दो बार पार करती है, बाही, लूनी, बनास, चंबल, आंसर हो जाए जाएगा माही नदी द्यान देना माही नदी पस्टिम भारत की परमूग नदियों में से एक है यह मत्य प्रदेश के धार जिले से निकरती है और करकरेका को दो बार काड़ती है नाक सवाल राजस्तान में जन्द संक्या का सरवादीक प्रतिशत किस भू आकरतिक प्रदेश म है और पस्टिम पूरी मेदान दक्षिन पूरी पठार अरावली परवती परदेश आंसर हो जाएगा पूरी मेदान नाक सवाल रहेगा राज्य की कौन सी जील उत्तम किस्म का नमक तियार करती है संबर पच्पद्रा जील डीडवाना लून करनसर आंसर हो जाएगा राजस्तान के बाड में जिले में लूनी नदी के पास में इस्तित है यह जो जील है राजस्तान में सरवादिक नमक उत्पदन का कारे करती है इस जील में खारवाल जाती के लोग जो है मोरली जाडी के उप्योग द्वारा नमक को बनाते हैं नाक सवाल किस संबाग में सब से कम नदिया मैती कोटा विकाने बरतपूर उदेपूर आनुसर रहेगा विकाने संभाग जिसमें सबसे कम नदिया रहेगी फिर सवाल है दीर जल परपात कहां इस्तित है बीलवाडा दूंदी कोटा भरतपूर आनुसर रहेगा बरतपूर बरतपूर वही जिसकी स्तापना आपके भरत के वंसर जाटों ने कीती, next सवाल मेमन किसे कहते है, option A, हाथ में पहने जाने वाला अभुशन, B, पेरों में पहने जाने वाला अभुशन, C, कमर का, D, सेर्व का, तो ध्यार रहना, मेमन जो है, शेर पर पहने जाने वाले आभुशन को कहा गया है, next सवाल रहेगा, मरते समय मुँ में सराब की भूंदे डालने का प्रचलन, कोण सी जन्जात्ती में है, कतोडी, कंजर, डामोर, मीना, आंसर रहेगा, कंजर, फिर सवाल, गुणिजन खाना 22 समंदित है, सवाई इस्तुरी सिंग, जेज सिंग, मान सिंग, परताप सिंग, आंसर रहेगा, सवाई परताप सिंग के दर्बार में, गुणिजन खाना निवास करते, यानि की 22 विद्वान लोगों की टोली रहती थी, सवाई परताब सिंग जी वही जिन्नोंने हवा मेल का निर्मान भी करवाया जैपूर में 1799 में और सवाई परताब सिंग स्वयम भी मिरज निदी के नाम से कवीतों की रचना करते दे नाक सवाल बं निर्ते का समन का किस्से है अलवर करोडी अलवर भरतपूर भरतपूर करोडी करोडी स्वयम पादपूर आनसर रहेगा B अलवर भरतपूर फिर सवाल तेजा जी लोग देवता का जनम अस्तान कहा है सुरसुरा परबसर जेतारान खरनाग आंसर हो जाएगा खरनाग तेजाजी लोक देवताज जो है खरनाल में जनमें इनके मंदिर भी है या पर मेले भी लगते तेजाजी की याद में तेजाजी की गोड़ी का नाप लिलन ता जो तेजा जी की मृत्यों का समाचार ले गी थी नक्स वाल लोहारगल मिला समंदित है जुन्जनों, शिकर, चुरू, बिकाने अंसर हैगा जुन्जनु वही जिसकी स्ताबना जुन जाने की है नक्स वाल आलाज आलारी कुनलिया की रचना किस ने की आपके आला जाला नहीं आएगा मुणो नेंसी ने गरंद लिखेती मारवार प्रगनारी भिगत और मुणो नेंसी रिख्यात दुर्शाड़ा वही है जिन्नोंने पुर्तिराज राठोड के बेली किर्शन रुकमनी रिख्यात को पांचवा भेद और उनिसवा प्राण की इस मृतु में सरवादिक आंदिया कि जिल्ले में आती है जाण और बाड मेर श्री गंगानगर विक्का ने अंसर हो जाएगा श्री गंगानगर जिल्ले में सरवादिक आंदिया बैती है आती है नक सवाल राजस्तान का ऐसा कौन सा वरक्स है जिसे बारतिय धरम गरंतों मे शम्मी वह अस्तानी भासा मैं जाटी कहा जाता है आंसर हो जाएगा खेजजडी वरक्स फिर सवाल इंद्रा गांदी नहर परियोजना में सबसे पहले सबसे अधिक लिप्ट नहर परियोजना है किस जिल्ले में है जोदपूर जसलमेर, विकानेर बाड में, आंसर हो जाएगा विकानेर नक्स सवाल, सुमेलित कीजिए, एक तरफ परियोजना के नाम है, एक तरफ उसे सम्दी योजना दी रखिये चाकान के सामने बुंदी है, औरही के सामने चितोडगड है, पांचना के सामने करोनी है, बेताली के सामने बारा है तो ध्यान देना अप्शन रहेगा ए नक्स सवाल, आटारासर शत्यावन के विद्रो के समय है, राजपताना च्छेतर में, एज जी जी कौन था? मेरे वर्टन, शव रस, मॉक मोसन, पैटिर्ग लोरेंश, आंशर हो जाएगा पैटिर्ग लोरेंश एज जी जी का मतलकं अजेंट टू गवर्नर जनरल, क्रामती के समय हमारा गवर्नर जनरल भारत का लड़ केनिंग था और उसके नीचे जो रहता है AGG, Agent to Governor General of Patrick Lawrence और राजस्तान में उसके बैठना का इस्तान पहला जमेर और दूसरा माउंट अबू रहेगा और पूछ ले राजस्तान का पहला AGG कौन तो ध्यांदरना लोकेट है और क्रामती के समयता पैट्रिक लोरेंस नाता प्रता, विवाप्रता, मृत्यूभूज, करण छेदन, आनसर हो जाएगा विवाप्रता नात्स सवाल, स्वामी दयानन सर्शोती, इस्मर्ती, सोध, सहस्तान कहां है उदेपूर, जेपूर, कोटा, जोदपूर, आनसर हो जाएगा उदेपूर में है यह आनसर की हमारे पिपर, जो टैस्ट सीरीज का दा, उसका जो लास्ट वाड़ा भाग है, राज़तान जीके, उसकी आनसर की थी, जिसका आपके साथ आनसर बताने की कौशिस की गई है इसके अलावा next हमारा जो भी test series गा जो भी होगा उसमें तो राजस्तान जीके के जो सवाल होंगे उन सवालों के जवाब देने के लिए मैं आप सबी के बीच में आजीर होंगा तब तक के लिए आप सबी लोग जितने भी साति से होगी जोड़े है इस हमारे अर्जन क्लासेज के ओनलाइन यूट्यूब चैनल को अधिक से अधिक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, अपने साथियों से भी करवाएं, और कैसा लगा वीडियो, ओ एना साथ में, कमेंट बोक्स में, जरूर अपनी राई देवें, धन्यवाद.